रित्य इंसान के उद्साह को प्रकट करता है भारत में हमारे जितनी भी देवता पूजे जाते हैं, वे सभी नाचने वाले देवता हैं रित्य कई तरह से आपके संतुलन की परिक्षा है इससे सिर्फ आपका शारेरिख संतुलन ही नहीं, आपका भीतरी संतुलन भीताय होता है मैं बहुत खुश किस्मत हूँ कि मुझे आज आपसे एक सवाल पूछने का मौका मिला सद्गुरू, आपसे मेरा प्रशन यह है कि क्या भारतिय संस्कृती में ऐसा कोई नृत्य है, जिसे औशदी नृत्य भी माना जाता है क्या आप लोग नृत्य को एक ऐसी चीज मानते हैं, जो उपचार कर सकती है आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और आपकी यात्रा मंगल मैं हो नमस्कार मिशल, आपसे बात करके खुशी हुई, आप मृत्य करती है मुझे आपको बताना चाहिए मेरी बेटी जो तीस साल की है, बस अभी तीस की हुई है वो भारती है, शास्त्रियन उत्यांगना है ये नृत्ति का एक बहुत ही जटल और प्रगतिशील रूप है जो एक समय में बड़े पहमाने पर भारत के मंदिरों में, पूजा के रूप में और भेट के रूप में विकसित हुआ था पर आज इसे मंच पर भी किया जाना है तो क्या भारती नृत्या किसी रूप में हमारे आध्यात्म से जुड़े हैं क्या उनसे किसी तरह का उपचार होता है या क्या वे सिर्फ मनुरंजन के अलावा कुछ और दर्शाते हैं बिल्कुल, क्योंकि सभी नर्तक, भारत के शास्त्री नर्तक, नृत्य को एक मनुरंजन के प्रक्रिया नहीं मानते वे इसे एक पवित्रकार और एक पवित्र प्रक्रिया मानते हैं ये आपके नृत्य से बहुत अलग है पर शरीर की बहुत ही परिश्कृत हल्चलों, भेंटों और जटिल कहानियों को नृत्य के माध्यम से चित्रित किया जाता है तो मैं आपको कुछ वीडियो भेजना चाहूंगा ताकि आप इससे परिचित हो सकें या आप इससे वैसे भी इंटरनेट पर देख सकती है इसके अलावा मैं चाहता हूँ कि आप ये जानें कि भारत में हमारे सभी देवता जिनकी पूजा की जाती है वे सभी नृत्य करते हैं अगर वे नाच नहीं सकते तो हम उने भगवान नहीं मानते ये आपके लिए कैसा है? क्योंकि नृत्य आपके शरीर के उल्लास का प्रतीक है यदि आपकी जीवन उर्जा, यदि आपका शरीर आनंदित है तो वो स्वाभाविक रूप से नृत्य ही करेगा वो नृत्य सांस्क्रतिक हो सकता है पर मूल रूप से नृत्य इंसानी उत्साह की बौचार है जिसमें जीवन उर्जा का सैला भी न हो आप ऐसी हस्ती को इश्वर कैसे कहा जा सकता है? तो हमारे सभी देवता नाचते हैं तो ये हमारी संस्कृती में बहुत गहराई से समाया हुआ है पर जब हम भारत की बात कर रहे हैं यहां सब कुछ एक सा नहीं है भारत एक विशाल देश है यहां एक समय में 19,000 से अधिक भाशाएं थी अगर आप ड्राइव करें तो हर कुछ किलोमीटर बाद आप देखेंगे कि लोग दिखते अलग हैं, खाते अलग हैं उनके कपड़े और संस्कृतिया अलग है उनका संगीत और नृत्या अलग है तो हम भी संखरश कर रहे हैं इन चीजों को बचाने के तरीके खोज रहे हैं क्योंकि यह बहुत जटिल और फैला हुआ है पर आज कुछ रूप बहुत अच्छी तरह से क्या कहें चलन में हैं कई युवा उन्हें अपना रहे हैं और उन्हें मंच मिलता है लोग उनृत्यों को देखने के लिए पैसे भी खर्च करते हैं तो इस पीढ़ी में यह नृत्या फिर से जीवन्त हो उठे हैं यह समझना बहुत जरूरी है कि अगर आपका शरीर नाचना नहीं चाहता तो बात यह नहीं है कि आप नाच सकते हैं या नहीं प्रशन बस यह है कि क्या आपके अंदर से जीवन उर्जा छलक रही है या नहीं क्या आप से जीवन उर्जाएं प्रभाहित हो रही हैं या आप एक ढलते हुए जीवन हैं, तो जिसे, जिस आयाम को हम नित्य कह रहे हैं, अगर हम बढ़ती उम्र के बच्चों में, अगर ये आयाम सिखाया जाए, तो संतुलन बनाया जा सकता है, जिससे वो बढ़ते हैं, क्योंकि हमारे अंदर जो काबिलियत है, जो ख्षमताएं हैं, और हमारे भीतर जो योग्यताएं हैं, और हर इंसान में जो भी प्रतिभा है, वो संतुलन होने पर ही प्रकट हो सकती है, जित्त कई तरह से आपके संतुलन की परिक्षा है, इसमें सिर्फ शारिरिक संतुलन ही नहीं, आपका भीतरी संतुलन भीताय होता है, संतुलन के के लिए बहुत जरूरी है कि इसे वापस लाया जाए और यह बहुत अच्छा है कि आप अमेरिकन रित्यों को वापस ला रहे हैं और मैंने अभी आपका एक छोटा वीडियो देखा काश कि हम पहले मिले होते आपको टैनेसी में आकर हमारे केंद्र में आकर प्रदर्शन करना चाहिए आपको नाचते हुए देखना आद्पूत होगा मैंने देखा कि उन भारी घंटियों के साथ ये काफी मुश्किल रहा होगा पर आपने अच्छे सी किया आपको बधाई और मेरा आश्रवाद ये संस्कृति वापस आनी चाहिए आपको जानी चाहिए